Hello friends, चलिए आज बनाते हैं उड़द की दाल की इजी सी खिचड़ी। यहाँ मैंने ली है चावल डेढ़ कटोरी और उड़द छिलका दाल आधा कटोरी। इन दोनों को मिक्स कर लीजिए और इसे तीन से चार बार अच्छे साफ पानी से धोइए। यहाँ मैंने लिया है कुकर और इसमें मैंने यूज़ किया है देसी घी दो चम्मच। आप चाहें तो रिफाइंड में भी बना सकते हैं, पर इसका असली स्वाद देसी घी में ही आता है। अब मैंने लिया है काली मिर्च, लौंग और तेज़पत्ता और अब मैंने इसमें डाला है अदरक घिसकर। दो मिनट भूनने के बाद मैंने दाल और चावल इसमें डाल दिए हैं। अब हम इसे दो मिनट तक चलाएंगे और इसके बाद मैंने चार कटोरी से थोड़ा कम इसमें पानी डाला है। नमक मैंने डाला है स्वाद अनुसार। यहाँ अच्छे से मिला के अब मैं कर दूंगी कुकर का ढक्कन बंद और हाई फ्लेम पर पहली सीटी आने तक पकाएंगे। उसके बाद इसे दस से बारह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। अब कुकर को होने देते हैं थोड़ी देर ठंडा और ये देखिए आप, खिली खिली बेहतरीन urad ki dal ki khichdi तैयार है। इसे हम तो खाते हैं पापड़, मूली का लच्छा और बढ़िया से अचार के साथ। और हाँ, घी डालना ना भूलें क्योंकि असली स्वाद तो घी से ही है। तो आप भी आज ही ट्राई कीजिए और मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। Thank you for watching.